Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का जो हमारा चैप्टर चल रहा था इन्फेक्शियस डिजीज, उसका एक अगला टॉपिक है ना, यानी कि लेक्चर नंबर फोर है ये, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं hepatitis, यानी कि जो लीवर की प्रॉब्लम हो जाती है तो उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, आओ जानते हैं फटाफट इसके बारे में हम लोग क्या होता है hepatitis. तो लिखा हुआ है hepatitis is a inflammation. तो हम लोग देख सकते हैं अभी तक हमने जितने भी इसके लेक्चर पढ़े उसमें हर जगह क्या आ रहा है, इन्फ्लेमेशन वर्ड आ रहा है। तो डेफिनेशन बड़ी आसान है। लंग्स की बात आएंगे, इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स, यानी कि निमोनिया हो गया, टीबी हो गया, तो इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स। इस तरह से बड़ा सिंपल डेफिनेशन हम लोग बना सकते हैं। तो इन्फ्लेमेशन है किसका, लिवर का, कॉज्ड बाय वायरसेस, बैक्टीरिया और continuous exposure to alcohol, drugs और toxic chemical such as those found in aerosol spray and paint thinners. तो अल्टीमेटली है क्या, लगातार या तो वायरस की वजह से हो सकता है लीवर खराब, या बैक्टीरिया की वजह से हो सकता है, या लगातार हम अल्कोहल पी रहे हैं, या कोई ड्रग्स ले रहे हैं, है ना, या टॉक्सिक केमिकल जो हमारे पेंट्स वगैरह में जो थिनर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, ठीक है ना, इन सब की वजह से क्या हो सकता है, हमारा लीवर डैमेज हो सकता है, वहां पे इन्फ्लेमेशन हो सकता है, है ना। इन्फ्लेमेशन पता ही है वर्ड क्या होता है इसका मतलब। तो इन्फ्लेमेशन हो जाएगा तो वहां प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, hepatitis. देखो आइटिस ये वर्ड मेरे ख्याल से फिर एक बार मैं बता देता हूं, पहले ही बता चुका हूं मैं, कहीं पे भी वर्ड अगर जुड़ जाता है आइटिस, है ना, hepatitis, तो आइटिस वर्ड जुड़ जाता है, इसका मतलब होता ही है क्या, इन्फ्लामेशन। इन्फ्लामेशन कह लो या कह लो इंफेक्शन। कहीं पे भी आइटिस वर्ड देख लो तो उसके आगे हेपा है ना, कि लिवर का इंफेक्शन, सीधी सी बात होती है। आगे आते हैं, ये बात देखते हैं, hepatitis खुद अपने आप में पांच कैटेगरी की है, ए बी सी डी और ई। ठीक है, तो अब क्या है hepatitis ए वायरस, मतलब यहां पर क्या है, क्या कहते हैं, ये पांच कैटेगरी है वायरस की वजह से होती है, तो इसका नाम भी हमने A B C D E करके दे दिया है। Hepatitis A virus, hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis D virus और hepatitis ई वायरस। ठीक है ना, ये फूड और वाटर से होता है। ठीक है, ये कैसे हो जाएगा, in body fluid such as blood, vaginal secretion और सीमेन, यानी कि ये वाला किससे हो सकता है अपना, ये खाने पीने से हो सकता है, ये अपना क्या है, फिजिकल इंटरकोर्स से भी हो सकता है। नेक्स्ट बात करें अगर हम लोग सी की, body fluid such as blood, vaginal secretion दोनों सेम ही है। और डी की बात करें, contact with blood containing HDV, यानी कि यहाँ पे सबसे ज्यादा संभावना क्या होती है, किसी को है और उसका ब्लड गलती से चढ़ा रहे हैं उसको डी वाली यानी कि hepatitis डी है, तो दूसरे को होने की संभावना ज्यादा हो जाती है। तीसरा वाला है exposure to HIV in food and water, ये दो फूड एंड वाटर की वजह से हैं, ये दो अपना क्या है, बॉडी का फ्लूइड या वेजाइनल सिक्रेशन और सीमेन, यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान होता है, और ये जनरली ब्लड के टच में आने की वजह से होता है। ठीक है, वायरस है, ऐसे नहीं आएगा जब तक कि हम इस तरह से किसी के टच में नहीं आते हैं। कॉज की बात करें अगर हम लोग, बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? ठीक है, तो वायरस के हिसाब से हमने पांच कैटेगरी बना रखी है। इसकी कॉज की बात करें ऑफ नॉन इन्फेक्शियस, यानी कि नॉन इन्फेक्शियस मतलब जो फैलेगा नहीं, इन्फेक्शन एक से दूसरे में नहीं जाएगा। Although hepatitis is most commonly the result of an infection, ये इन्फेक्शन का ही वजह से ही होता है। Other factor can cause the condition, जैसे कि वायरस हो गया इन्फेक्शियस जो एक से दूसरे में होता है, लेकिन जो अल्कोहल पी रहा है, अल्कोहल की वजह से जिसका लिवर खराब हुआ है, वो नॉन इन्फेक्शियस हो गया, उसकी जो लिवर की कंडीशन है वो दूसरे को पास नहीं हो सकती है। लेकिन किसी को अगर hepatitis ए है तो दूसरे को फैला सकता है hepatitis ए, ठीक है, अल्कोहल की वजह से जो खराब है, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, नॉन इन्फेक्शियस। बात समझ में आई? अब अल्कोहल का हम सबको पता है, दारू ज्यादा पियोगे तो लिवर हमारा सारा मेटाबॉलिज्म करता है, दारू को बॉडी से निकाल के बाहर करने की कोशिश करता है, तो उस चक्कर में उसके ऊपर ज्यादा लोड पड़ता है, काम ज्यादा करना पड़ता है, तो जल्दी खराब होता है। Excess alcohol consumption can cause liver damage and inflammation, ठीक है, हम सबको पता है ज्यादा अल्कोहल पियोगे तो डैमेज होगा। This may also referred as the alcoholic hepatitis, ये नाम याद करेंगे, ठीक है, अल्कोहलिक hepatitis में कोई वायरस बैक्टीरिया नहीं होता है। The alcohol directly injures the cells of your liver, alcohol सीधा जाकर के लिवर के सेल को डैमेज कर रहा है। ओवर टाइम, समय के साथ, it can cause permanent damage and lead to thickening of और स्कैरिंग ऑफ लिवर। धीरे धीरे क्या करेगा, लिवर को मोटा कर देगा, इसे फैटी लिवर भी बोल देते हैं, ठीक है। और लिवर टिश्यू सिरोसिस, फिर क्या होता है, वहां से एक तरह का सिक्रीशन निकलना स्टार्ट हो जाता है, जैसे हम कहते हैं कई बार क्या लिवर का रोना ही बोल देते हैं, वो दिक्कत देता है, उसके अंदर से एक फ्लूइड सा निकलना शुरू हो जाता है। एंड फाइनली क्या होगा, लिवर फेलियर आ जाएगा। Other toxic causes of hepatitis include misuse of medication and exposure to toxin. हम लोग क्या करते हैं, खुद से सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, हमें पता ही नहीं है कैसे खानी है, कितनी खानी है, कब खानी है, तो उस मिसयूज के चक्कर में भी हमारे लोड कहाँ आएगा, हमारी बॉडी में जो भी केमिकल जा रहा है, हम लोग खाना खाते हैं उसमें कोई केमिकल है, ऑब्वियसली बात है उसमें केमिकल होते हैं, अल्टीमेटली उसे फिल्टर मतलब निकाल कौन रहा है, बॉडी में तोड़फोड़ कौन करेगा, उसका लिवर करता है। फिर वो कुछ एक्स्ट्रा होता है तो मतलब फालतू की चीज यूरिन से पास हो जाएगी या फीकल मैटर के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाती है। यानी कि पूरा केमिकल तोड़ने का काम किसके पास है, लिवर के पास है। ऑटो इम्यून, ये भी एक खतरनाक होता है, हमारा खुद का जो इम्यून सिस्टम है हमारे लिवर को टारगेट बना लेगा, उसके सेल्स को, है ना, ऑटो इम्यून डिजीज जो होती है। तो in some cases the immune system mistakes the liver as a harmful, liver को गलत समझ लेता है, भाई तुम गलत हो करके, तो हमारा इम्यून सिस्टम हमारे यानी कि हमारे जो बॉडी के सोल्जर्स है वो हमारे जो बॉडी का पार्ट है उसको गलत समझ लेता है, हार्मफुल, और उसके बाद अटैक कर देता है। This causes ongoing inflammation that can range from mild to severe. इसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा और माइल्ड हल्का भी हो सकता है और खतरनाक भी हो सकता है कि पूरा डैमेज कर दे। Often hindering life function, liver function, sorry, अक्सर क्या होता है हिंडर कर देगा, यानी कि रोक देगा लिवर फंक्शन को। It's 3 times more common in women than in man, ये वुमेन्स में ज्यादा पाया जाता है कंपेयर टू मैन। एटियोलॉजी की बात करें, देखो हम सारी एटियोलॉजी ऊपर हमने जो डिस्कस ही कर ली एक तरह से, ठीक है। फिर भी बता देता हूं, इन्फेक्शन 5 मेन टाइप्स आ गए यहाँ पर, अल्कोहल की वजह से non alcoholic fatty liver disease है ना, ओबेसिटी, डायबिटीज आ गया।
Then toxic hepatitis drug या हर्बल केमिकल्स खाने की वजह से, ड्रग इंड्यूस्ड hepatitis ड्रग की वजह से हो गया, इस्केमिक hepatitis ऑक्सीजन नहीं मिली उसे, एक्यूट लिवर वस्कुलर डिजीज वहां पे जो ब्लड की सप्लाई हो रही थी वो प्रॉपर नहीं हो पा रही है, auto immune hepatitis, metabolic liver disease. तो कहीं ना कहीं ये सारी हमने ऊपर पढ़ ली, कुछ एक आध एक्स्ट्रा थी। तो ये सारे कारण हैं किसके, लिवर के खराब होने के। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे आते हैं। नाउ पैथोजेनेसिस। पैथोजेनेसिस समझेंगे इसको बड़े आराम से, प्यार से। क्या कह रहा है, infection with a virus that target the liver, example H I V, H B V, कोई भी वायरस जो हमने ऊपर पढ़े वहां से क्या हुआ, टारगेट हो गया ये। हेपेटोसाइट जो लिवर के सेल्स आर इन्वेडेड एंड डैमेज, वो डैमेज होंगे, ठीक है। Foreign particles and tissue damage, इसके बाद क्या हो जाएगा, foreign particle and tissues damage activate immune system, और यहां पर क्या हो जाएगा, लिवर इन्फ्लेमेशन आ जाएगा। जो फॉरेन पार्टिकल्स थे और टिश्यूज थे डैमेज डैमेज और एक्टिवेट करते हैं इम्यून सिस्टम को, यहां से क्या आ जाएगा, इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाएगा। Lysis, bursting of hepatocyte cells, यानी कि फाइनली जब इन्फ्लेमेशन आएगा तो उसके बाद क्या होगा, हेपेटोसाइट सेल्स फूटना शुरू हो जाएंगे, फूटना, फट जाएंगे, ठीक है। इसकी वजह से क्या क्या कंडीशन क्रिएट होगी, इन्फेक्शन विद क्रोनिक वायरस जैसे एचबीवी है, एचसीवी है, persist over time and additional symptoms may develop, ये रह जाते हैं लिवर के अंदर, कुछ और सिम्टम्स क्रिएट कर सकते हैं। Infection with acute virus resolve over time, ये जो क्रोनिक होते हैं बहुत लंबे समय से चले आ रहे हैं, ये वहां रह जाते हैं और कुछ और सिम्टम्स क्रिएट कर सकते हैं। जो एक्यूट हैं, अभी तुरंत आए हैं, वो क्या हो सकते हैं, रिजॉल्व हो सकते हैं एंड सिम्टम्स अबव नॉर्मलाइज, और उनके सिम्टम्स क्या हो सकते हैं, खत्म हो सकते हैं। बट याली कंडीशन में तो बच गए हम लोग, ठीक है। अब याली कंडीशन में अगर हम लोग आते हैं तो क्या होगा कि आ, क्या हुआ कि सिम्टम्स क्या क्या आएंगे, decrease hepatic metabolic activity, liver की एक्टिविटी डिक्रीज कर जाएगी, decrease synthesis of plasma protein या एल्बुमिन क्लॉटिंग फैक्टर, ये सब डिक्रीज कर देगा वो, decrease bilirubin clearance from blood, blood में जो बाइलिरुबिन था उसका क्लियरेंस को क्या कर देगा, ये कम कर देगा। Bilirubin end up under the skin, वो धीरे धीरे स्किन के नीचे इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। और ultimately progressive deterioration in liver function possibly ending up in cirrhosis, cirrhosis हो जाएगी फाइनली, ठीक है ना, और हमारा लिवर क्या हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो इस तरीके से जो घटनाएं घटेंगी कि क्या क्या आएगा, वायरस किसको क्या इफेक्ट करेगा, हेपेटोसाइट्स बस्ट कर जाएंगे, ठीक है, बस्ट कर जाएंगे। उसके बाद जो क्रोनिक वाले हैं उसके सिम्टम्स रह जाते हैं, इसके कई बार रिजॉल्व हो जाएंगे, और फिर वो ये तीन कंडीशन क्रिएट करते हैं, और ये तीन condition ultimately liver cirrhosis create करेंगे और लिवर डैमेज हमारा। क्लियर है बातें? क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात कर लें अगर हम लोग, तो क्या क्या है, दर्द होगा, लिवर बड़ा हो जाएगा, इनलार्ज हो गया, फिर बुखार आ सकता है, मलाइज, बेचैनी सी रहेगी, ठीक है, थकावट सी रहेगी, एनोरेक्सिया, नॉइजिया, वॉमिटिंग, वॉमिटिंग वगैरह रहेगी, ठीक है, चिंता में बने रहेंगे हम लोग, जॉन्डिस हो जाएगा, ठीक है, स्किन एंड स्क्लेरा इचिंग, खुजली वगैरह और स्किन की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, डार्क यूरिन काली आएगी, पेल स्टूल, और स्टूल का कलर चेंज हो जाता है, पेल हो जाता है हल्का सा। सीवियरिटी ऑफ इलनेस वेरीज, अब डिपेंड करेगा कि सीवियरिटी कैसी है, उसके हिसाब से मैनिफेस्टेशन अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें अच्छा, ये हमारे पास क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन हो गया। ओके, नॉन फार्माकोलॉजिकल में क्या है, हम लोग वैक्सीनेशन ले लें for hepatitis A B E, ठीक है। इम्यूनोग्लोबुलिन ग्लोब्यूलिन ट्रीटमेंट है ना, इम्यूनोग्लोबुलिन जो हमारी बॉडी के एंटीबॉडीज होते हैं वो हम बॉडी में डाल दें। Counselling about risk factor and transmission, हम लोग काउंसलिंग करेंगे किस किस तरीके से फैल सकते हैं, तो उससे अपना बचाव रखें। अल्कोहल रोक दें, स्मोकिंग रोक दें, फिजिकल एक्सरसाइज करें, लिवर ट्रांसप्लांटेशन अगर जरूरत पड़ती है तो उसको कर लेंगे, ठीक है ना। बात कर लें फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की, तो यहां पर हम लोग क्या है, देखो बात समझो जरा, इसीलिए hepatitis क्यों खतरनाक होती है। ए का there is no specific treatment for hepatitis A, कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ठीक है ना। Recovery from symptoms following infection may be slow and can take several week, recovery में काफी टाइम लग सकता है, कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है, बस इलाज किया जाता है, ठीक है। It is important to avoid unnecessary medication, यहाँ कोशिश करनी है कि लिवर ही सारी मेडिसिन को ब्रेक भी करता है आगे जाकर के, तो बेकार की फालतू की दवाइयां नहीं देनी ज्यादा। Acetaminophen, paracetamol and medication against vomiting should be avoided, ठीक है ना, ये सारी दवाइयां आपसे बचाव करना है हमको। Hepatitis बी एंटीवायरल मेडिकेशन इसकी आती है, ठीक है, सेवरल एंटीवायरल मेडिकेशन जैसे कि इंक्लूडिंग एंटीकेवीर, टीनोफोवीर, लैमिव्यूडीन, एडिफोवीर, टेल्ब्यूविडीन, कोई याद कर लो इस तरह से, can help fight the virus. ये मेडिसिन है, वायरस से हमें लड़ने में मदद करते हैं और ठीक करने में हेल्प करते हैं। इंटरफेरॉन इंजेक्शन आते हैं और लिवर ट्रांसप्लांट फाइनली हम लोग कर सकते हैं। इंटरफेरॉन पता ना, जो हमको बचाते हैं किससे, वायरस के इन्फेक्शन से। Hepatitis सी के लिए तमाम दवाइयां हैं, सोफोसब्यूवीर है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेडिपासवीर एंड सोफोब्यूवीर है करके, इसमें कॉम्बिनेशन है एल्बासवीर एंड ग्रेजोप्रेवीर करके, वीर वीर लग रहा है आगे, एसाइक्लोवीर जैसे सुना होगा तो उन्होंने कोविड नाइनटीन में चला था, तो वीर वीर करके यहाँ वर्ड लगा दोगे तो यहाँ पे पांच छह ड्रग्स याद कर लोगे, ठीक है। डी की बात करें, there is no cure yet, इसका अभी तक इलाज नहीं है। Until doctor come up with better option, the drugs prescribed most often is pegylated interferon alpha. ये ड्रग्स देते हैं, वैसे इसका कोई क्योर नहीं है, लेकिन ये ड्रग्स देकर के तो ठीक करने की कोशिश की जाती है। Hepatitis E, again no specific antiviral therapy for acute hepatitis E, इसके लिए भी कोई स्पेसिफिक थेरेपी नहीं है। Physician should offer supportive therapy, patient are typically advise to rest, get adequate nutrition, है ना, इस तरीके से कि रेस्ट करो, न्यूट्रिशन लो प्रॉपर, फ्लूइड लो, avoid alcohol, check their physician before taking any medication that can damage liver, specially acetaminophen, है ना। लिवर के केस में पैरासीटामोल तो लेना ही नहीं चाहिए, बात समझ में आ रही है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, दो कई केस है केवल हमारे पास, बी और सी इसका इलाज है, बाकियों का एक तरह से देखा जाए इलाज मतलब ऐसा नहीं है, मतलब प्रॉपर मेडिकेशन नहीं है, लेकिन दाएं बाएं का जुगाड़ लगा करके उसको ठीक करने की कोशिश की जाती है।
खतरनाक होती है ये, ठीक है। तो ये हमारा लेक्चर खत्म हो जाता है और ये अपना mind nurture के बारे में कुछ बातें आ जाती हैं। ऐप हमारा जो है mind nurture, ठीक है ना, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। तो करना क्या है बेटा, देखो फिर बता रहा हूं, pharmacotherapeutics में सिर्फ पहला चैप्टर है जिसमें थोड़ी कुछ बातें हैं, वरना उसके बाद के सारे चैप्टर्स है ना एक ही तरीके से एक ही पैटर्न पे अवेलेबल है, उसी तरीके से पढ़ना है, है ना। बस फार्माकोलॉजिकल एक्शन में हमें कुछ ड्रग्स को याद रखना है और, और कोशिश करना है कि सबकी डेफिनेशन वगैरह अच्छे से याद हो, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल the best.